आज हम इस वीडियो में सीखेंगे कि गेय का विलोम शब्द क्या होता है और इसका अर्थ क्या होता है, और साथ में हम कुछ उदाहरण वाक्यों से भी इसे और अच्छे से समझेंगे। तो सबसे पहले गेय का अर्थ समझते हैं। गेय का अर्थ थोड़ा सा गहरा होता है, इसको दो तरीके से आप समझ सकते हैं। एक तो गेय का अर्थ होता है जो गाने योग्य होता है, यानी कि जिसे या तो गा कर समझाया जा सके या जो गाया जा सके या जिसे किसी के सामने बताया जा सके, यानी कि कोई सीक्रेट बात नहीं होती, उसको भी कई बार गेय कहा जाता है, यानी कि जो गाकर आप किसी को भी सुना सकते हैं, जो जिसमें कोई सीक्रेसी नहीं है, तो उसको भी गेय कहते हैं। और जो गाने के योग्य हो उसको भी गेय कहा जाता है। जैसे कि कोई भी रचना होती है, कोई कविता होती है, तो उसका कुछ पार्ट जो है वो गाकर सुनाया जाने योग्य होता है, तो उसको गेय कहा जाता है। तो गेय का विलोम शब्द यानी कि विपरीतार्थक शब्द होता है अगेय। और अगेय को भी दो तरीके से समझा जा सकता है। एक तो कोई ऐसी चीज़ होती है जो आप कोई रहस्य की चीज़ है या कोई राज है, कोई सीक्रेट है जिसे दूसरों के सामने आप गा नहीं सकते, बोल के बता नहीं सकते, ये समझा नहीं सकते, तो उसको भी अगेय कहा जाता है। इसके अलावा कोई ऐसी चीज़ होती है जो गाने लायक नहीं होती या जिसको आप गा नहीं सकते या जो गाया न जा सके, उसको भी गेय कहा जाता है। आइए अब हम गेय और अगेय को कुछ उदाहरण वाक्यों से समझें। जैसे कि आप कह सकते हैं कि उसकी कविता बहुत ही गेय और मधुर थी, या फिर आप कह सकते हैं कि गेय रचनाओं को सुनकर मन प्रसन्न हो जाता है, या फिर आप कह सकते हैं कि उसका स्वभाव अगेय है, यानी कि उसका स्वभाव ऐसा है जो थोड़ा सीक्रेट टाइप का है, उसको समझना थोड़ा मुश्किल है। या फिर आप कह सकते हैं कि अगेय रहस्य सबको चौंका देता है, यानी कि ऐसा रहस्य जो पहले किसी ने बताया ना हो या जो सबको ना पता हो, वो सबको चौंका देता है।
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।